हलो बच्चो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टूडन्स लाइफ में सो बच्चो जैसे कि आपको पताई होगा इससे पहले भी मैंने आप लोग को जानकारी दे हुई है कि 2021 की जो बोर्ड परिक्षा है वो इस बार लेट से होगी जो परिक्षा फरवरी महीने में सुरू होती थी तो वो इस बार मार्च महीने या फिर अप्रेल महीने से ही सुरू हो पाएंगी इससे पहले सुरू नहीं होगा तो इस वीडियो में आज मैं आप लोग को तीन कारण बताने वाला हूँ जिससे कि आप यह खुद कर सकते हो कि बोर्ड परिक्षा इस बार जरू लेट से होगी हलांकि CBC ने एक नोटिफिकेशन निकाल के यह बताया हुआ है कि हमारी एक्जामनेशन जो है वो 15 फरवरी से सुरू हो जाएंगी जो कि यह पॉसिबल नहीं लग रहा है अब ऐसा क्यों है तो चलो इसके पीछे तीन कारण को देखते हैं सबसे पहला जो कारण है वो है सैंपल पेपर बहुत दिनों से बच्चे इसका इंतजार कर रहे है कि सैंपल पेपर रिलीज होगा आज होगा कल होगा लेकिन ऑलरेडी आज 3 अक्टूबर हो चुका है लेकिन अभी तक सैंपल पेपर रिलीज नहीं क्या गया है तो यह एक बड़ा कारण है यदि सैंपल पेपर रिलीज लेट से होता है अल्रेडी इससे पहले जो sample paper release हो जाता था वो 20 September के पहले release हो जाता था तो अल्रेडी 15 दिन late हो चुका है तो इस प्रकारस हम यहाँ पे कह सकते हैं कि यह अगर sample paper late हो रहा है तो हमारी जो examinations है वो भी late होगी क्योंकि बाखी publications के भी sample paper तक तक नहीं निकालते हैं जब तक कि CBC न sample paper निकाल देखियों कि जब CBC sample paper निकालती है तो इससे हमें बहुत कुछ का idea मिलता है और उसी के according जो है sample paper बाखी publications के निकालते हैं से question paper का pattern क्या रहेगा तो इन सब के बारे में जानकारी मिलती है और अभी देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे publications हैं जिन्होंने sample paper निकाला हुआ है लेकिन उन्होंने अपने अनुमान से निकाला हुआ है तो अभी आप लोग बिल्कुल भी sample paper ना ले किसी भी publication का क्योंकि यदि आप अभी sample paper लेते हो तो फिर CBS के अगर pattern में change करती है जो कि obviously हर बार होता है और इस बार भी कुछ ना कुछ pattern में changing होगा English, Hindi, Sanskrit में तो already हमने देखा हुआ है SST में भी pattern change है बाकि math और science का भी कुछ कहा नहीं जा सकता है हो सकता है उसमें भी pattern change हो जाए तो अभी अगर आपको कहीं दूसरे publications का किसी भी publications का sample paper मिलता है तो वो sample paper अभी आप लोग बिल्कुल भी buy ना करे वरना फिर आगे चलके आपको उसका paper का pattern भी change देखने को मिल सकता है तो ये एक बड़ी वज़ा है कि sample paper late से release होगा कि जो हमारी syllabus है जो reduction करके syllabus दिया गया 30% वो भी late से किया दिया गया है करीब जुलाई के महिने में ठीक है तो ये भी एक बड़ा वज़ा है कि syllabus से late से आया है तो हमारा session भी late से शुरू हुआ है तो examinations भी late से होना चाहिए और ये बच्चे चाहा भी रहा है कि हमारी examinations है वो late से हो ठीक है तो ये दूसरी वज़ा है तिसरी जो एक बहुत बड़ी वज़ा बताए जा रही है वो है हमारी school खुलने को लेके जैसे कि आपको पताई होगा कि हमारी school अभी तक बंद है अभी तक खुल नहीं पाई है तो ये भी एक बड़ा वज़ा है कि बच्चे उस तरह के सभी सीखनी पाएं समझनी पाएं पूरे question को solve नहीं कर पाएं और एकर examinations पहली हो जाता है तो फिर उनका जो पढ़ाई है वो पूरा नहीं हो पाएगा और examinations पहली हो जाएगा तो उनकी preparation अच्छे से नहीं हो पाएगी तो ये भी एक बड़ा कारण है जिससे कि हम यह साब तवर पर कर सकते हैं कि हमारी examinations जल्दी नहीं हो पाएगी तो आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो और इसी तरह से हमारी वीडियो को देखते रहें और चैनल को आप लोग subscribe करके रखें ताकि जैसी sample paper release होती है CVC के तरफ से कोई भी notification आता है, date दित आता है तो वो मैं आप लोगों को provide कर दूँगा, बता दूँगा सबसे पहले, ठीक है, thank you